तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि इस साल में आपके gram panchayat इलाके में कौन-कौन से काम 15 फाइनेंस कमीशन से होने वाला है या फिर स्टेट फाइनेंस कमीशन से होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखिए और पूरा लिस्ट आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सा काम आपके गांव में, आपके इलाके में होने वाला है। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो इसके लिए सबसे पहले हमें किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र पे जाके egramswaraj लिख के सर्च करना होगा। उसके बाद जो पहला लिंक आएगा देखिए egramswaraj.gov.in, इस लिंक को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डायरेक्टली इस वेबसाइट में आ सकते हैं। तो देखिए egramswaraj पोर्टल पे आने के बाद आपको एकदम इस पोर्टल के एकदम नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है। देखिए एकदम नीचे आपको मिलेगा प्लानिंग का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे सिंपली आप नीचे की तरफ आएंगे। इसके लिए आपको कोई भी लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली ये जो प्लानिंग ऑप्शन है यहाँ पे अभी हम क्लिक करेंगे। उसके बाद फिर से हम इस प्लानिंग ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए 3 नंबर पे अप्रूव्ड एक्शन प्लान रिपोर्ट, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करते ही देखिए यहाँ पे नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको financial year सिलेक्ट करना होगा, मतलब हम इस साल का देखना चाहते हैं यानी कि 23-24 सिलेक्ट करेंगे। और यहाँ पे जो कैप्चा कोड यानी कि जो नंबर लिखा हुआ है इसको हम सही तरीके से लिखेंगे। उसके बाद गेट रिपोर्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते राज्य भित्तिक यानी कि स्टेट वाइज रिपोर्ट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट पंचायत, ब्लॉक पंचायत और विलेज पंचायत, तीन भाग है। तो यहाँ पे आप अपना जो स्टेट है यानी कि राज्य है उसके अगेंस्ट जो विलेज पंचायत के आगे जो संख्या लिखा है तो वो विलेज पंचायत का जो संख्या है वहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। मतलब इतने सारे विलेज पंचायत या फिर डिस्ट्रिक्ट पंचायत या फिर ब्लॉक पंचायत में 23-24 का प्लान अप्रूव हो चुका है और प्लान ऑनलाइन अवेलेबल है। तो यहाँ पे देखिए संख्या पे क्लिक करते ही देखिए जिला वाइज रिपोर्ट आ चुका है आपके सामने। यहाँ पर भी देखिए टोटल अप्रूव्ड प्लान यहाँ पे एक संख्या लिखा गया है। तो आपके जिला और आपके जो ब्लॉक है उसके समीप जो संख्या है उस संख्या पे क्लिक कीजिए तो फिर gram panchayat वाइज रिपोर्ट यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप देखिए व्यू प्लान ऑप्शन है और उसके बाद डाउनलोड अटैचमेंट या फिर डाउनलोड डॉक्यूमेंट्स ऑप्शन है। तो आपको व्यू प्लान ऑप्शन पे जो व्यू बटन दिया गया है तो इस व्यू बटन पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करते एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पे सबसे पहला जो ऑप्शन है देखिए प्लान समरी। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं प्लान समरी, यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको टोटल कितना अमाउंट मतलब कितने रुपए का कुल साल में कितने रुपए का काम होने वाला है, कौन से फंड से, ये आप यहाँ से देख पाएंगे। देखिए यहाँ पे टोटल अमाउंट यहाँ पे लिखा गया है कि टोटल इस साल में इतने अमाउंट का काम होने वाला है। उसके बाद सेक्शनल व्यू पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए कौन से क्षेत्र में कितना फंड अलाउ किया गया है, मतलब फंड खर्च होगा यहाँ पे लिखा गया है। जैसे कि ड्रिंकिंग वाटर, सैनिटेशन, रास्ता, इलेक्ट्रिफिकेशन, ये सारे सेक्टर में कितने अमाउंट खर्च हो सकता है इस साल, ये यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद देखिए स्कीम व्यू पे अगर आप क्लिक करेंगे तो फंड वाइज रिपोर्ट आपके सामने आ जाता है कि कौन से फंड से कितना खर्च होने वाला है, कौन से फंड का कितना एलोकेशन मिल सकता है। और फाइनली नीचे देखिए एकदम प्लान्ड एक्टिविटी डिटेल्स, अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो अभी आपको देखिए एक एक करके सारा प्लान आपको देख, आप देख पाएंगे कि इस साल कौन-कौन से स्कीम या फिर कौन-कौन से कार्य आपके इलाके में, आपके gram panchayat में होने वाला है और साथ ही उसका कितना अमाउंट है, मतलब उस कार्य में कितना खर्च हो सकता है। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं एक एक करके, एक दो करके जितना भी टोटल कार्य होने वाला है इस साल, उसका लिस्ट आप यहाँ पे देख पाएंगे। देखिए एक्टिविटी डिस्क्रिप्शन में ही जाके आप कौन सा कार्य है ये आप देख पाएंगे और साथ ही यहाँ पे आप अमाउंट भी देख सकते हैं, टोटल कितना रुपए का ये कार्य हो सकता है। देखिए यहाँ पे एक्टिविटी डिस्क्रिप्शन में उस कार्य का नाम भी लिखा हुआ है और यहाँ पे देखिए एस्टिमेटेड फंड या अलॉटेड फंड में ही भी आप टोटल देख सकते हैं कि कितना फंड खर्च हो सकता है। ऐसे करके आप पूरे रिपोर्ट देख सकते हैं एक एक करके। आप नीचे की तरफ बहुत सारे ऐसे स्कीम से आप अपना, अगर इलाके का, अपना वार्ड का अगर आप काम देखना चाहते हैं तो ऐसे एक एक करके आप उसको देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखिए आगे जाके कुछ ग्रीन कलर का, अ, स्कीम मार्क्ड मिलेगा, मतलब वो सब स्कीम आपके जो पंचायत का संकल्प था, मतलब एक थीम वाइज थीम को सिलेक्ट किया था, वो उस थीम का एक्टिविटी या फिर कार्य होने वाला है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बड़ी आसानी से अपने gram panchayat या फिर अपने इलाके में इस साल कौन-कौन से कार्य होने वाला है इसका लिस्ट बखूबी देख सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।
Audio Jungle.